नमस्ते, मेरा नाम प्रतीक्षा है और आप देख रहे हैं दी Oddnaari शो। आज से करीब तेरह साल पहले की बात है, Shikhar Dhawan तब भारतीय क्रिकेट टीम के उभरते हुए सितारे थे। एक बार फेसबुक स्क्रॉल करते वक्त क्रिकेटर हरभजन सिंह की फ्रेंड लिस्ट में उन्हें Ayesha Mukherjee का नाम दिखा, जो ऑस्ट्रेलिया से थी और एक एमेच्योर बॉक्सर थी। धवन ने आयशा को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी और दोनों में बातें शुरू हो गई। द गार्डियन की रिपोर्ट की माने तो दोनों साल 2009 में इंगेज हो गए। तब धवन आयशा से मिले थे, तब उनका पहला तलाक हो चुका था और शादी से उनकी दो बेटियां थीं, यानी आयशा का तलाक हो चुका था और उनकी दो बेटियां थीं। आयशा उम्र में धवन से 12 साल बड़ी भी थी। शादी के वक्त खबरें आई कि धवन के परिवार वाले पहले इस शादी के लिए राजी नहीं थे, लेकिन आखिर में मान गए। धवन ने आयशा की दोनों बेटियों को गोद लिया और साल 2014 में इस शादी से एक बेटा भी हुआ, जिसका नाम रखा गया जोरावर। ये लव स्टोरी ऐसी थी जो बार बार खबरों में आती रही। धवन और आयशा सोशल मीडिया पर समय समय पर एक दूसरे के साथ कई सारी तस्वीरें शेयर करते थे और प्यार भरे मैसेजेस भी लिखते थे। पिछले साल लॉकडाउन के दौरान दोनों ने साथ मिलकर कई सारे मजेदार वीडियोस भी बनाए थे। बीच में दोनों के बीच तनाव की खबरें आई, लेकिन कुछ ही दिन बाद ये खबरें बंद हो गई। फिर आया सितंबर 2021। Ayesha Mukherjee के नाम से बने एक Instagram अकाउंट से एक पोस्ट शेयर किया गया। इस हैंडल का यूजर नेम है ए पी विद आयशा। इसमें लिखा गया, दो बार तलाकशुदा बनने के पहले तक मुझे लगता था कि तलाक एक खराब शब्द है। ये मज़ेदार है कि शब्दों के कितने ताकतवर मतलब हो सकते हैं। एक तलाकशुदा होने के नाते मैंने व्यक्तिगत तौर पर इसका अनुभव किया। जब पहली बार मैं तलाक से गुजरी थी, वो मुझे बहुत डरावना लगा था। मुझे लगता था कि मैं नाकाम हो गई हूँ और कुछ तो बहुत गलत कर रही थी। मुझे लगा कि मैंने सबको शर्मिंदा किया है और मुझे लगा कि मैं स्वार्थी हूँ। मुझे लगा कि मैं अपने पेरेंट्स, अपने बच्चों को शर्मिंदा कर रही हूँ। मुझे यहाँ तक लगा कि मैं भगवान को निराश कर रही हूँ। तलाक बहुत ही गंदा शब्द था। तो आप कल्पना कीजिए मुझे दोबारा इससे गुजरना है। ये भयानक है। एक बार पहले ही तलाक हो जाने के बाद मुझे दूसरी बार लगा कि बहुत कुछ दांव पर है, इसलिए जब मेरी दूसरी शादी टूटी तो ये बहुत डरावना रहा। जब ये हुआ तो पहली बार की सारी फीलिंग्स मेरे सामने आ गई। डर, नाकामी और निराशा सौ गुना ज्यादा थी। इसका क्या मतलब था मेरे लिए? ये मुझे और शादी के साथ मेरे रिलेशन को किस तरह डिफाइन करता है? जब सारे ज़रूरी एक्शंस और इमोशंस से मैं पार पाई, तब मैं खुद के साथ बैठी और मैंने पाया कि मैं ठीक हूँ। मैं असल में बहुत ठीक थी। मेरा डर जा चुका था। मुझे सशक्त महसूस हुआ। मुझे एहसास हुआ कि मेरा डर और तलाक शब्द को जो अर्थ मैंने दिया वो मेरा ही काम था। मैंने इस शब्द को रीडिफाइन करना शुरू किया। मैंने तलाक शब्द को अपने अनुभवों के आधार पर देखना शुरू किया। तलाक का मतलब है खुद को चुनना, ना कि शादी बचाने के लिए खुद की जिंदगी को कुर्बान करना। तलाक का मतलब है कि कई बार आप अपना बेस्ट देते हो, बेस्ट करते हो, लेकिन बात नहीं बनती और ये ठीक है। तलाक मतलब मेरे पास बेहतरीन रिश्ते थे जिन्होंने मुझसे नए रिश्तों को निभाने के लिए सही सबक दिया। तलाक मतलब मैंने जितना सोचा था मैं उससे ज़्यादा मजबूत हूँ। तलाक का असल मतलब वो है जो आप उसे खुद देते हैं।
इस पोस्ट के सबसे लास्ट में लिखा गया कि अगर आप भी तलाक से जूझ रहे हैं या अपना रिश्ता खत्म करना चाहते हैं लेकिन तलाकशुदा लेबल लगने से डरते हैं तो divorce लिखकर डीएम करिए और मेरे साथ एक विजन कॉल बुक करिए। हालांकि इस खबर पर ये शो लिखे जाने तक, ये शो शूट होने तक Shikhar Dhawan की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं आया था। लोगों ने आयशा के लिए क्या कुछ लिखा वो भी बताएंगे, लेकिन पहले एक ज़रूरी बात जान लीजिए। Ayesha Mukherjee के नाम के जिस Instagram अकाउंट से पोस्ट शेयर हुआ है वो वेरीफाइड नहीं है। उनका आयशा डॉट धवन फाइव नाम का एक अकाउंट था जिसे Shikhar Dhawan अपने कई इंस्टा पोस्ट पर टैग भी करते थे। ये अकाउंट अब उपलब्ध नहीं है। ऐप विद आयशा नाम के अकाउंट से पोस्ट किया गया है। ये पोस्ट भले ही वेरीफाइड नहीं है, लेकिन इस अकाउंट को फॉलो करने की रिक्वेस्ट आयशा की बेटी आलिया अपने A L I Y H S dot pack नाम के इंस्टा अकाउंट पर करती है। खैर, जब ये पोस्ट आया तो लोगों ने आयशा के लिए भद्दी भद्दी बातें लिखनी शुरू कर दी। एक ने तंज कसते हुए लिखा, आयशा कहती है तलाक का मतलब है पुराने पार्टनर से एलिमनी लेकर मजबूत बनते जाना। वैसे आयशा शादी शादी खेलने के अलावा और करती क्या है? एक यूजर ने लिखा, आयशा ये लिखना भूल गई कि तलाक का मतलब मुफ्त का पैसा होता है। एक अन्य यूजर ने लिखा, हाँ वो तो ठीक है, वो तो आयरन लेडी कहलाएंगी, लेकिन फैक्ट ये है कि शादी और तलाक के नाम पर वो कितना पैसा कमा रही हैं। क्या आयरन मुखर्जी स्टार क्रिकेटर से एलिमनी नहीं ले रही? ये फैक्ट्स अनकवर होने चाहिए। शातिर चालाक Gold digger. एक यूजर ने लिखा, धवन के सात आठ साल करोड़ों प्रॉपर्टी बनाई और एलिमनी ली, लालची स्वार्थी Gold digger बेकार महिला। Ayesha Mukherjee का दूसरा तलाक, तुमने फेम के लिए धवन को कैश काउ बनाया, इससे तुम्हें फर्क नहीं पड़ता, यहां आदमी विक्टिम है जिसने तुम पर भरोसा किया और प्यार किया। लोगों ने विजन कॉल के मुद्दे पर भी सवाल उठाए और कहा कि आयशा तलाक से अपना बिजनेस कर रही हैं। Instagram पर भी आयशा के खिलाफ कई लोग लिख रहे हैं, यही आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने फेम और पैसे के लिए Shikhar Dhawan से शादी की थी और तलाक के बाद एलिमनी के तौर पर मोटी रकम ले रही होंगी। इसके अलावा यह भी कहा जा रहा है कि शादी टूटने के पीछे आयशा ही जिम्मेदार है, क्योंकि पहली बार तलाक होने का समझ आता है, लेकिन दो बार किसी का तलाक कैसे हो सकता है? मतलब आयशा में ही दिक्कत है। Shikhar Dhawan की तारीफ की जा रही है ये कहकर कि उन्होंने सारे ऑड्स को एक किनारे रखकर शादी की थी। आयशा और शिखर ने आठ साल की शादी खत्म क्यों की, ये उनका पर्सनल मैटर है। लेकिन इतना सच है कि कोई भी शादीशुदा कपल कभी तलाक जैसा कदम उठाता है जब वो अपने रिश्ते को बचाने के लिए सब कुछ पहले ही ट्राई कर चुका होता है, लेकिन जब बात नहीं बनती तो आखिरी कदम divorce होता है। चूंकि Shikhar Dhawan इतने बड़े प्लेयर हैं और वो क्रिकेटर भी हैं, हम जानते हैं कि हमारे देश में क्रिकेट को किस तरह से पूजा जाता है। ऐसे में जब तलाक की खबर सामने आई तो उनके फैंस बिना कुछ सोचे समझे आयशा को ट्रोल करने लगे। चूंकि आयशा उम्र में शिखर से बारह साल बड़ी हैं, पहले से तलाकशुदा हैं और दो बच्चों की मां भी थी। हमारे देश में ऐसी औरतें अगर दूसरी शादी करती हैं तो हम जानते ही हैं कि उन्हें किस नज़र से देखा जाता है। उनके लिए यही समझा जाता है कि किसी अच्छे खासे पुरुष को अपने चंगुल में फंसा लेगी।
आयशा को लेकर भी यही कहा जा रहा है, ये कि उन्होंने पैसों और फेम के लिए ये सब किया है। इन सभी लोगों को हम ये बताना चाहते हैं कि आयशा खुद में एक पहचान है, वो वेल ट्रेंड kickboxer हैं, उनका शादी से पहले से ही नाम था। ऐसे में ये कहने के पहले कि फेम के लिए उन्होंने शादी की, आपको दोबारा सोचना चाहिए। रही बात पैसों की, तो हाँ, आयशा ने खुद एक पॉडकास्ट में ये बात कही थी कि उन्होंने दोनों ही शादियों में वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं थी, पैसों के लिए उन्हें पति पर निर्भर रहना पड़ता था और ऐसा उन्होंने इसलिए किया था क्योंकि दोनों ही शादियों में रहते हुए उन्होंने पूरी तरह मदरहुड पर ध्यान दिया। हो सकता है अगर वो बॉक्सिंग जारी रखती तो वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट रहती। खैर, जब आयशा खुद काम कर रही हैं, पेरेंटिंग के आजकल वो तरीके सिखा रही हैं।